चलिए मेरे दोस्त शुरू करते हैं बिहार बीपीएससी बिहार एसएससी का सार संग्रह। तो चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। इसमें फास्ट चलेंगे। अशोक से पढ़े थे अभी कि उसका अशोक जो है कौन सा धर्म अपनाया था। अब यहाँ पे क्वेश्चन है जो कि उन्नीस सौ निन्यानवे का ही है, याद रखिएगा, ठीक है, निन्यानवे का ही है तो याद रखिएगा। यहाँ पे है कि सम्राट अशोक की राजधानी कहाँ थी, तो पाटलिपुत्रा थी, याद रखिएगा। उसमें धर्म की बात हुई थी कि कौन सा धर्म अपनाया था, तो बौद्ध धर्म अपनाया था। इसमें एक सम्राट अशोक की राजधानी कहाँ थी, पाटलिपुत्रा थी। आगे चलेंगे, अरुणाचल प्रदेश कहाँ है, तो अरुणाचल प्रदेश याद रखिएगा भारत के उत्तर पूर्व में है, याद रखेंगे। हमेशा पूछता है कि अरुणाचल प्रदेश कहाँ है, तो भारत के उत्तर पूर्व में है। यहाँ पे देखिए गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था, कपिलवस्तु, कपिलवस्तु के लुम्बिनी जगह पे हुआ था, याद रखिएगा। शाक्य वंश के थे। आगे सवाल है कि सारनाथ किनके लिए पुनः पुण्य स्थान है, पुण्य स्थान है, तो सारनाथ जैसे ही बात होगी तो बौद्ध से संबंधित है, क्योंकि इनका पहला उपदेश था, है ना, पहला उपदेश देने वाले थे, यहाँ दिए थे बुद्ध भगवान, याद रखिएगा। आगे सवाल है, देखिए यहाँ पे आगे है सोना मुख्यतः किस राज्य में मिलता है, तो कर्नाटक में मिलता है, क्योंकि केजीएफ देखिए याद हो जाएगा, याद हो जाएगा आपको, ठीक है। आगे सवाल है बाल गंगाधर तिलक का जन्म कहाँ हुआ था, तो महाराष्ट्र में हुआ था। बाबू कुंवर सिंह किस युद्ध में लड़े थे, तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह लड़े थे। भारत का गणराज्य कब बना, तो 26 जनवरी 1950 को बना था, याद रखेंगे, तो 26 जनवरी 1950 को बना था। आगे चलें, अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक करते रहेंगे, सपोर्ट करेंगे, क्योंकि आपका सपोर्ट मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पुराणों की संख्या कितनी है, 18 है। विजयनगर राज्य की स्थापना कहाँ जो है संस्थापक कौन था, ये पूछ रहा है, सॉरी। विजयनगर राज्य का संस्थापक कौन था, तो हरिहर और बुक्का था। आगे बीरबल का असली नाम क्या था, महेश दास था, ये भी ध्यान रखने वाली बात है। बीरबल का असली नाम महेश दास। वह पहला किला जो शिवाजी ने जीता उसका नाम क्या था, तो तोरण था। तोरण एक जगह था, वहाँ पे ये किला था, वो जीते थे, याद रखिएगा शिवाजी। टुंड्रा क्षेत्र के स्कीम स्कीमों लोगों के घरों को क्या कहा जाता है, तो इग्लू कहा जाता है, इग्लू, इग्लू कहा जाता है। मतलब बर्फीले एरिया पे देखें ना, बनता है तो उसे इग्लू कहते हैं, ठीक है, याद याद रखने लायक है। कौन से वस्तुकार ने चंडीगढ़ शहर का नक्शा बनाया, तो ली कार से तोड़ देंगे, बुजेर, ठीक है, याद रखिएगा। आगे चलेंगे, मंगल ग्रह पर सर्वप्रथम उतरने वाला यान कौन सा है, कौन सा है या क्या नाम था, तो याद रखिएगा पाथ फाइंडर है, पाथ फाइंडर है। साइमन प्रतिवेदना प्रतिवेदन पर विचार के लिए बुलाए गए तीन गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले प्रतिनिधित्व कौन थे, तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, क्योंकि ये तीनों गोलमेज सम्मेलन में लिए थे भाग, ये ध्यान रखने वाली बात है।
वार्सपिंग फाइल्स गाइड्स, ठीक है, गार्ड्स भी बोल सकते हैं, गार्ड्स भी बोल सकते हैं, गार्ड्स। शीर्षक पुस्तक के लेखक कौन है? अरुण सौरी हैं, याद रखिएगा, सॉरी हैं, याद रखेंगे, ठीक है। आगे चलेंगे, तालिबान क्या है? तालिबान क्या है? तो तालिबान कट्टरपंथी संगठन है, याद रखिएगा, कट्टरपंथी संगठन है जो कि अभी अफगानिस्तान में कब्जा इसी का है। The triumph of market economics पुस्तक के लेखक किसने, मतलब पुस्तक जो है किसने लिखा? तो आत्मसेन ने लिखे थे, ये ध्यान रखना है, बाहरी आवाज़ों के लिए क्षमा चाहेंगे। वह पहला भारतीय भारतीय जो अंतरिक्ष की परिक्रमा कर कर सका कौन था? तो वो थे लीडर राकेश शर्मा। ये पूरा नाम है इनका स्क्वाडर्न लीडर राकेश शर्मा नाम दिया गया था। वियाग्रा, वियाग्रा नामक औषधि किस लिए जो है प्रयोग किया जाता है या किस लिए प्रयोग में मतलब लाया जाता है? तो पुरुषों की नपुंसकता मिटाने के लिए की जाती है, याद रखेंगे। आगे सवाल है कि समुद्र तल से नीचे दुनिया के सबसे निचले भाग कौन सा देश स्थित है? तो हॉकलैंड है। हॉकलैंड ही है जो याद याद रखने लायक है कि ये दुनिया का सबसे नीचे, समुद्र के तल से नीचे वाले माना जाता है। बूझे चूने का रासायनिक सूत्र क्या है? तो सी ए ओ एच टू है, याद रखिएगा। आगे चलें, आगे है राष्ट्रीय गान जनगणमन के जो हैं कहिए आविष्कारक, संस्थापक कहिए या प्रेरणा वाले जो व्यक्ति होते हैं जो कि उनको क्रिएटिविटी जो लाए हैं, बनाए हैं, तो रविन्द्रनाथ टैगोर हैं। आगे सवाल, सुपर कंप्यूटर परम जो कि दस हजार को विकसित करने का श्रेय किसे जाता है? तो डॉक्टर विजय पी भट भाटकर को। किसको? भाटकर को, ठीक है, विजय पी भाटकर नाम ही है इनका, याद रखेंगे। दिल्ली को भारत की राजधानी कब घोषित किया गया? तो उन्नीस सौ ग्यारह में, याद याद रखिए। आगे सवाल है, यदि पूंजी स्टॉक अस्थायी है तो मूल्यह्रास कितना होगा? शून्य होगा। जिन संवैधानिक संशोधन के अंतर्गत सिक्किम का भारतीय संघ में बाईसवें राज्य के रूप में विलय किया गया, मतलब मिलाया गया, वह था छत्तीसवां संविधान संशोधन के तहत किया गया। ऐसे पूछेगा नहीं, ठीक है, लेकिन तो भी पढ़ लेंगे। क्या है कि कन्फ्यूशियस का असली जो है चीनी नाम क्या है? तो कुंज जू, ठीक है। किसके हृदय में तीन भाग होते हैं? तो मेढक के हृदय में तीन भाग होते हैं। पेप्सिन किसको बदल देता है? तो प्रोटॉन को एमिनो अम्ल में बदल देता है, ठीक है।
बाहरी आवाज़ बहुत डिस्टर्ब करता है, सॉरी। इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लुएंजा किसके द्वारा होने वाला रोग है? वायरस द्वारा, वायरस विषाणु द्वारा। म्याजा क्या है? तो बल्ब है, बल्ब मतलब सल्क कंद है। आगे देखेंगे, प्रकाश संश्लेषण के दौरान कौन सा गैस उत्पन्न होता है? तो ऑक्सीजन होता है। आगे चलेंगे, आंखों में प्रवेश करने वाला प्रकाश का नी-, नियमन कौन करता है? तो रंगा पट्ट करता है, याद रखेंगे, आई रिस कहा जाता है उसे। इंसुलिन क्या है? तो एक हार्मोन्स है, हार्मोन है, याद रखेंगे। पौधे दिन में क्या निकालते हैं और रात में क्या लेते हैं? तो याद रखिएगा, दिन में ऑक्सीजन और रात में भी ऑक्सीजन, मतलब दिन में ऑक्सीजन निकालेगा और रात में ऑक्सीजन लेगा। चलिए आगे, आगे है कि सूर्य में ऊर्जा का उत्पादन किस प्रकार होता है? तो नाभिकीय संलयन में होता है। आगे चलेंगे, फटाफट चलेंगे। एक पिक को कितने सेकंड के बराबर होता है? तो 10 पे पावर माइनस बारह सेकंड के होते हैं। आगे चलेंगे, आगे देखिए, हाइड्रोजन के परमाणु में कौन सा मौलिक कण उपस्थित नहीं है? तो न्यूट्रॉन जो है उपस्थित नहीं होता है। आगे चलेंगे, कौन सी किरणें आवे-, अनावेशित है? तो वाई किरणें अनावेशित है। आगे चलेंगे, सर्वाधिक ऊर्जा वाली तरंगें कौन है? तो दृश्य प्रकाश तरंगें हैं। आगे भी देखते चलेंगे, जल में जल को जीरो डिग्री सेल्सियस से तीन डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तो इसका आयतन क्या होगा? घटेगा ही, याद रखिए लायक है। आगे चलेंगे, फ़ारेनहाइट और सेल्सियस पैमानों पर कौन सा तापक्रम समान है? तो माइनस चालीस डिग्री समान होता है। आगे देखेंगे, प्रकाश वर्ष से क्या मापा जाता है? खगोलीय दूरी मापा जाता है। आगे है, चंद्र ग्रहण के दौरान क्या होता है? तो धरती सूर्य, धरती जो है मतलब धरती मतलब पृथ्वी, सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाता है, याद रखिएगा। सन और सन के बीच क्या होता है? अर्थ आ जाएगा, अर्थ आ जाएगा, याद रखिएगा। सूर्य और मून के बीच, सन और मून के बीच। आगे चलेंगे, पृथ्वी की सतह पर पलायन गति कितना होता है? तो ग्यारह दशमलव दो किमी सेकंड होता है, ठीक है। आगे है, एस चंद्रशेखर की भौतिक, भौतिकी की किस विधि के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया? खगोलीय भौतिकी के लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था चंद्रशेखर को जी को। जंग लगने पर लोहा भारी क्यों होता है? अ, मतलब जंग लगने पर, अ, लोहे का भार क्या होगा? तो बढ़ेगा, ये तो मैंने बता ही दिया। आगे चलेंगे, चूने की पुताई से उत्पन्न चमक किस, किसके बने होते हैं? तो ये कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं। जैसे चूने से पुताई करेगा तो चमक उठता है ना, तो कार्बो, कैल्शियम कार्बोनेट के होते हैं।
आगे आगे देखिएगा, मोमबत्ती का जलना कौन सा परिवर्तन है? तो रासायनिक परिवर्तन है। बायोगैस बायोगैस का प्रमुख अब अव्यय क्या है? तो मीथेन है। ऊर्जा का नवीकरण, नवीकरणीय स्रोत क्या है? तो सूरज है। विटामिन बी टू, ठीक है, विटामिन बी टू क्या है? तो याद रखिएगा रिबोफ्लेविन है, याद रखिएगा, रासायनिक नाम है, ये पूछ रहा है। आगे है, दूध में कौन सी प्रोटीन उपस्थित होती रहती है? तो कैसीन रहती है, ये भी ध्यान रखना है। आगे सवाल है, भोपाल गैस घटना में सर्वाधिक विषैले गैस कौन से, कौन सी थी? तो याद रखिएगा मिथाइल आइसोसाइनाइड है, याद रखिएगा भोपाल त्रस्ती हुआ था ना। रक्त हीमोग्लोबिन में कौन सा तत्व जो है उपस्थित रहता है? तो लोहा रहता है, हमेशा ध्यान रखने वाली बात है। किसे कठोर जल कहते हैं? तो समुद्र का जल कहते हैं, याद रखेंगे। आगे है, ओजोन छिद्र वातावरण में किसकी उपस्थिति के कारण उत्पन्न होता है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण होता है। आगे देखेंगे, कांसा का अव्यय क्या है? तो सी you plus S N होता है, ठीक है। सभी प्रकार के इस्पात क्या होते हैं? तो कार्बन होते हैं। आगे चलेंगे, आगे है कि गैस कार्बन की भौतिक अवस्था किसमें होती है? तो ठोस में होती है। आगे है, फलों को पकाने के लिए उपयोग में लाने वाली गैस कौन सी है? इथिलीन है, याद रखेंगे। बाहरी आवाज़ों को थोड़ा इग्नोर करेंगे। किस ठोस स्नेहक के रूप में उपयोग किए, उपयोग में लाते हैं? तो ग्रेफाइट को लाते हैं, ठीक है। एथिली, एथीन के बहुकर, बहुलीकरण को जो है से क्या मिलता है? तो पॉलीएथिलीन मिलता है। आगे देखिए, कैलोमेल का रासायनिक सूत्र क्या है? तो H G two C L two है, ठीक है। आगे चलेंगे, एक वाष्प इंजन क्या है? तो वाष्प दहन इंजन है, वाह दहन इंजन है, याद रखिएगा। कौन सा तत्व अर्धचालकों के प्रयुक्त होते हैं? तो सिलिकॉन होते हैं। आगे चलेंगे, कौन सी विकिरण विद्युत चुंबकीय विकिरण नहीं है? तो पार्श्व तरंग जो है नहीं है। तो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक कीजिएगा और बाहरी आवाज़ों को थोड़ा इग्नोर करिएगा और मेरी अगर आवाज़ पसंद आए तो म्यूट कर लीजिएगा। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, फिर नेक्स्ट, क्योंकि कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन देने की कोशिश करता हूँ जिससे आप पढ़ सकते हैं, घूमते फिरते पढ़ सकते हैं, नाचते गाते पढ़ सकते हैं। अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक करें Nalin academy शिक्षा मंत्र को। और जैसे ही बिहार एसएससी का या एग्ज़ाम जैसे ही आएगा मैं अपनी रफ्तार बढ़ा दूंगा। और हंड्रेड परसेंट जब मैंने वादा किया है कि पास का, तो याद किया nineteen ninety, ninety nine percent जो है क्वेश्चन मिलेगा जी के जी एस में। तो चलते हैं, जय हिंद, जय भारत।